Mahesh Babu एक तेलुगु फ़िल्म अभिनेता हैं। इनका जन्म 9 अगस्त 1975 चेन्नई, तमिलनाडु में हुआ था। इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत बाल्यकाल से ही कर दी थी। उनकी 2003 की ब्लॉकबस्टर फ़िल्म अक्काडू उस समय की सबसे बड़ी तेलुगु फ़िल्मों में से एक थी। उस फ़िल्म में इन्होंने एक युवा कबड्डी खिलाड़ी की भूमिका निभाई थी। फ़िल्म बाद में विभिन्न भारतीय भाषाओं में पुनर्निर्माण किया गया था। साउथ के सुपरस्टार स्टार Mahesh Babu ने अब तक 100 से ज़्यादा बच्चों की सर्जरी को स्पॉन्सर किया है। Mahesh Babu अब तक 100 बच्चों को एक नई ज़िंदगी दे चुके हैं। इनकी 2005 की फ़िल्म अथाडू तेलुगु सिनेमा में एक और उच्च कमाई के साथ अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त की थी। Mahesh Babu production house G Mahesh Babu entertainment private limited के मालिक हैं। उन्होंने राजा कुमरुडु 1999 के साथ एक मुख्य अभिनेता के रूप में अपने करियर की शुरुआत की और सर्वश्रेष्ठ पुरुष कलाकार का अपनी पहली फ़िल्म के लिए राज्य नंदी पुरस्कार जीता। मुरारी ने अपने अभिनय के बल पर अपने पहले नंदी विशेष जूरी पुरस्कार प्राप्त किया और बाद में उसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अपनी पहली फ़िल्म करियर अवार्ड दिलवाया। तेलुगु एक्शन थ्रिलर के अथुडु और पोकिरी की व्यावसायिक सफलता के लिए उनकी राष्ट्रीय स्तर पर पहचान है। वह सात नंदी पुरस्कार, पाँच फिल्मफेयर पुरस्कार, तीन सिनेमा पुरस्कार, तीन दक्षिण भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार और एक अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फ़िल्म अकादमी पुरस्कार जीते हैं। साल 2009 में पद्म भूषण अवार्ड से भी नवाजा गया है। Mahesh Babu ने तेलुगु की 300 से भी अधिक फ़िल्में की हैं। साल 2002 में जब फ़िल्म वामसी की शूटिंग ऑस्ट्रेलिया में चल रही थी, वहीं पर Mahesh Babu की मुलाकात अभिनेत्री नम्रता शिरोडकर से हुई, जहां उनकी मुलाकात धीरे धीरे प्यार में बदल गई और बताया जाता है कि उनकी लव स्टोरी चार साल तक चली, जिसके बाद उन दोनों ने शादी करने का फैसला किया। शादी के लिए Mahesh Babu को अपने परिवार को मनाने में कुछ वक्त लगा, जिसके बाद 10 फरवरी 2005 को Mahesh Babu और नम्रता का विवाह विवाह हो गया, जिसके बाद नम्रता शिरोडकर ने फ़िल्मों से बिल्कुल किनारा कर लिया। Mahesh Babu के आज एक बेटा है जिसका नाम गौतम और एक बेटी है जिसका नाम सितारा है।